नमस्कार गुरकपुर न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूं सुनय पांडे ख़वरों के अंदर जाने से पहले चलिए सबसे पहले जल्दी जल्दी नज़र डालेते हैं आज के प्रमुख हैडलाइन्स पर प्रापर्टी डीलर हत्या के मामले में निशाद पार्टी के संजय निसाद पहुँचे मृतक के घर कहा प्रसासनिक अदिकारियों से हुई है बात जल्दी होगी अपरादियों की गिरफतारी जल्दीकारी के विजियन पांडियन ने स्टीपी वाटर स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स और लौकायन केंद्र का किया निरिक्षण कारियों में तेजी लाने के लिए दिया निर्देश गुरकुर्विश्विद्याले के MBA और BBA के छात्रों ने लगाया प्रोफेसर गोपीनात्पर भस्ताचार का आरोप कहा लगातार डीन कर रहे हैं अपनी मनमानी यूपी और उत्राखन के सीमा सुल्क के आयोक्त शिव कुमार सर्मा ने बताया कि विप्ती वर्स 2017-18 में विभाग ने 290 केस में 29 करोड चार लाग का किया है सीजर जिलादिकारी की अध्यक्षता में संपन हुई विकास कारियों की मासिक समीक्षा बैठग विकास कारियों में तेजी लाने के लिए दिये निर्देश पूरे देश सहित महानगर में भी हुआ दलितों पर अक्त्याचार के विरोध में कॉंग्रेसियों का प्रदर्शन रखा मौन वरत अपनी मांगों को लेकर अधिवक्ताओं ने डियम कारियाले पर किया प्रदर्शन मांग पूरी नहीं होने तक दी आंदोलन की चेताओं नी श्कॉलर्शिप और सुल्क प्रतिपूर्थी की मांग को लेकर आल बीटीसी वेलफेयर एसोशीयेशन के सदस्यों ने जिलादिकारी को दिया ग्यापन दो दियुसी रास्टी संगोस्टी का हुआ समापन वर्तमान वैश्विक परिपेश में बौध सिख्षा की प्रासंगिक्ता विशय पर वक्ताओं ने रखे अपने विचार गोरःपूर में फिर मौसम ने ली करवट बढ़ी शहरवासियों की सासर मध्य प्रदेश के दूर्ग में सिंधी यूअप को हतकडी लगाकर शहर भर घुमाने का सिंधी समाज ने किया विरोध सिंधी काउंसिल ओफ इंडिया के अध्यक्ष गौरःप खटर ने की प्रेस्वारता और जगदंबा प्रसाद पांडेश मारक फिप्थ एससाइड अंडर सिक्स्टीन जीला स्तरी हौकी क्रिकेट का हुआ उदखाटन उदखाटन मैच लक्ष स्पोर्ट्स अकैडमी ने साथ के मुकाबले चार से जीता अब खबरें विस्तार से रविवार की रात शाहपूर्थ हना अंतरगत चार फाटक ओवर ब्रिज के पास प्रापर्टी डिलर संतोस साहने की कुछ बदमासों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी इस घटना के मत्यनाजर सोमवार को निशाद पार्टी के रास्टी अध्यक्ष संजय निशाद मृतक के मुहद्दीपुर इस्थित घर पहुचे और परिवार का ढालस बढ़ाया संजर निशाद ने मृतक के परजनों से मुलाकात की और जल से जल कारवाई करवाने का उन्होंने आसवासन भी दिया इस मौके पर मृतक के घर सीयो क्राइम प्रमीर सिंग भी उपस्थित रहे काफी देर चली संजय निशाद और सियो क्राइम के बीच बातचीत में सामने आया कि जल से जल अपराधियों की गिरफतारी की जाएगी इस घटना के बारे में गुरपुन निउस से बात करते हुए डॉक्टर संजय निशाद ने कहा कि प्रशासन का सहयोग मिल रहा है और आला अधिकारियों से उनकी बात भी हुई है अपराधियों की गिरफतारी जल से जल हो जाएगी और अगर ऐसा नहीं होता है तो निशाद समाज आंदोलन करने पर विवश होगा मत आंदों के रहा है gossip b otur रहा है कि द gefährटंगर अबना कि दयां जांदो कि दॉश को नहीं होग है जाई नहीं होग है करेंग एगा इसे बएयर बिज एटक्र विए इसे बखाकर याद से जड़ेख ए मोबाइल भाईया दो सिनाराश्च हाँ जजी के लडाटे सिनाराश्च पर अपिस्टो न लाट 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 अब इन्हों ने चिन्नित कर लिया कुछ लोगों उठा लिया हूँ और पहले से क्रिमिनल था और सीधे साधे परिवार के साथ उसने खटनाई किया है अब कैसे वाविन का भी से परिवार के लिए और उन्होंने वास्वच्ति है और इन्होंने वास्वच्ति आज आए कि अब अभी अपना शुत्रों के दौरा उसके प्रसंद कर लिया है आप में मानेंगे कि प्रसासनिक स्रायोग आपको मिला है निया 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 है करना Latv 2017 कि इस से अपने आलांव को मरत प्रसाइब करते हैं अभ्योड दोह समाश को अगेवां बढ़ देता जिलादिकारी के विजयन पांडियन ने सोमवार को रामगरताल इस्थित बन रहे स्टीपी वाटर स्पोर्ट्स के कारे का और चक नीरिक्षण किया इसी के साथ ही डीम ने नौकायन केंदर के लेकविव सहित मुख्यमंदरी के विकास कारियों में शामिल योजना के कारियों की प्रगती का स्थली निरिक्षण भी किया और संबंधित वीभागों के अधिकारियों को कारियों में तेजी लाने के निर्देश भी दिये निरिक्षण के दोरान छेत्री पर्याटन अधिकारी रविंद्र मिश्र जल निगम के अधिकारी मौजूद रहें गुरपु निउस से बात करते हुए जिलाधिकारी के विजियन पांडेन ने बताया विजिघ्डों तरह मौजूद ना रहेंले हुए जिलाधिकारी समय पर्टिक्षण को ने थे मौटेज्पूर जे रहें दोरें। अंधर जेना पांगें। आज में तो सुबह गया था रामगड़ ताल का निक्षिन कराने की रामगड़ ताल में कास्वर पे दोस्तों शिकाया था वहां का स्टीफी का फंक्शनल लेते वे याना स्टीफी वहां दो है 30 से मंधी का और 15 मंधी का और यहां का तकरीब इन 6-7 नाल आए उसी के माधियम स पानी का जो शुद्ध होते हो रहे तो फिर पानी बिलता है एक नरिशन उसका किया था दूसरा जो परेटन वाक माधियम से थीन-चार प्राजेक्ट वहां ना रही है एक तो स्पोर्स कांप्लेक्स बंदे यह 40.000 उसका एक दमालिश कराना था था कि पुराना जो वहां सब्सक्राइब करने के लिए जगता लांचिंग पर देखाता उसको सब्सक्राइब हो रहा है तीजरा वहां गई बड़ा 100-200 फूट का जन्डा जो लगाने के लिए काम चलवा रहा था हो भी प्रगदी पर हैं बट काम तो धीमे है इसलित उनने तो निरिशन करा करके सब क चताओनी दिया है यह काम को तीजी करा है तागि हम लोग एप्रल अंद तक इसको काम करा तोरा यह रूप रहा देंगी अधु गर्मी के पहले यह जन्ता के लिए सुद्धा कर सके दिन द्यालुपादे गोरपुर विश्य द्याले के MBA के छात्रों ने MBA की विवस्था पर सवाल उठाते हुए MBA बिभाग के डीन प्रोफेसर गोपिनात को कटकरे में खड़ा कर दिया है MBA के छात्रों का कहना है कि पिछले वर्ष जिन पेपरों में उन्हें 80% अंग प्राप्त हुए थे इस बार उसी पेपर में वे फेल कर दिये गए हैं छात्रों का कहना है कि MBA और BBA में कुल मिला कर ऐसा 60 छात्रों के साथ किया गया है MBA विभाग के डीन गोपिनाद पर छात्रों ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि फीस के नाम पर धन उगाही की जाती है और ताना शाही का रवईया हमेशा गोपिनाद की ओर से लगातार अपनाया जा रहा है मामले की गंभीरता को देखते हुए ततकाल मौके पर कुलसचिव सत्रुगन वैस्ट पहुचे और वहां के छात्र छात्राओं को समझाने का प्रयास किया इस समन में उन्होंने छात छात्राओं से कहा कि अगर आप चाहें तो आपके काउपियों के स्कूटनिंग कराई जा सकती है और आपकी मर्जी है अगर आप चाहें तो RTI दाखिल करके इस बावत पूरी जानकारी भी ले सकते हैं गुरपुनियों से बात करते हुए BBA के छात्र अस्ट भुजा पाठक ने कुछ इस तरह से पूरे मामले को बताया में अच्छे हो अखिले अच्छे है ते तरह सब्सक्राइब अबसर पाठक प्राइब जाए न जीकित फुट्ट का दरह आओ ज्יםदावार, मुर्दावार, मुर्दावार, मुर्दावारयлично! गुझाब, गुझाब, गुझाब गुझाब, गुझाब ज स्ताइब घाल बेल्टे पार्णडकमी क्वेसा . यू जा भी उ जा बीचा बितुवस पहा कुछना कुछे पूलाखर, इछ कह सब नितुछ में हो कि पोणहा है। तो प्रेस्में पिष्में के घए हैं आप प्रेस्में के बिलाखे फिए हुरत नित्षा बन का कしँ पार्च के तरीन तन पार्च है? हेरो निताना के बनागस करीको जो रजे नहीं तो कि वोग फिन ये जटायों जा जो जा डिगा है जया कर दान के लिगाओना ता ही कि अपन जा जबाद्टा भेभा टते हैं, अपिशन के अड़ता बुदेल को जा जगदा देड़ जहां है लो और बादी नहां जादा सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें मैं आपको सुचुच करना चाहता हूँ आपको बताना चाहता हूँ कि बोरक गुर विष्टु विद्याले के वारिच संकाय के अपको बताना चाहता हूँ या तो बिष्टु विद्याले अनपड चात्रों का एडमिसन ले रहा है अनपड चात्र पढ़ा रहा है या तो हम चात्र ये समझ सकते हैं कि बिष्टु विद्याले की कापिया अनपड मास्टर चेक कर रहे है आगिर इसका क्या मतलब है कि अभी तक जिन चात्रों का परसेंटेज 70-75% से उपर आता था उन चात्रों का परसेंटेज 50% 51% हो गया है क्लास में BBA 1st Year में 60 बच्चों है 60 बच्चे में 32 बच्चों का बैक आ जाता है इसके पहले हम लोग भी 1st Year से 2nd Year, 3rd Year हो क्या है लेकिन आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ आखिरकार क्या रीजन है? क्या मतलब है कि गोपिनाद गुरुजी के होडी बंते ही हमारे विभाग में फेल की समस्या है, बैक की समस्या है, कितनी जादे होनी लगी में आखिरकार क्या दिक्कत है M.B.A में जिन छात्रों का प्लेसमेंट तो ले का है वामो। आ के बिद्धिर में दुड़ा हो प्लेसमेंट की रहा हैं कि आप जब एक्ट्रा पैसा देंगे तब कमपनियों को बुलाया जाएगा और आपको चैरित कराने का काम किया जाएगा हम आपको सुचित करना चाहते हैं कि गोरग कुर विस्विद्याले में अपने संकाय में वारी संकाय में अम्भिय विभाग में जब अपने चोड़ी के पास जाते हैं अपनी समस्याओं को लेके जाते हैं, तो वहाँ पे हर छात्रों को छात्र नेता घोसित कर दिया जाता है, वहाँ पे छात्र उठारने वाला हर छात्र छात्र नेता होता है, वहाँ पे उनको ये समझा जाता है कि ये नेता प्रगृत का इंसान है, ये छात्र नहीं है, ये फा सब्सक्राइब करने के एक दम बिल्कुल ताना साही प्रगृत के इंसान है जाने पर अलग टाइब के बोलते हैं अब मजबूती से गोपीनाद सर को चेंज करें कोई नया एक अच्छा विवागा ध्रच बनाये जाए जो छात्रों को उचित लगे उनको बनाये जाए और यहां पे सभी छात्रे यहीं चाहते हैं कि परजेंटली जो विवागा ध्रच गोपीनाद गुरुजी है उनको बदल जाए वहीं गोरकपुर न्यूज ने अपने दूर्भाशिक वारता में प्रोफेसर गोपीनाद से जब बात करनी चाही तो उनका स्पस्ट कहना है कि ऐसा कोई भी मामला नहीं हुआ है और चात्रों द्वारा लगाया गया आरोप गलत है यूपी और उत्रकंड के सीमा शुल्क के आयुक्त शिवकुमार शर्मा ने सोमवार को गोरकपुर मंडल कार्याले पर आयोजित पत्रकार वारता में बताया कि विभाग ने वित्ती वर्स 2017-18 में अपने कारशेतर में 290 केस में 29 करोड 4 लाग का सिजर किया है जो की पिछले वर्स की तुल्ला में 18 करोड के सिजर से 61 प्रतिशत अधिक है इस सिजर में कुल 45 किलो सोना 150 टन विदेशी सुपारी भी शामिल है उन्होंने बताया कि इस वित्ती वर्स में कुल 18 व्यक्ति गिरफतार किये गया है उनका कहना है कि विभाग द्वारा एक वेबसाइट का लिंक जारी किया गया है जिसमें इंपोर्टर एक्सपोर्टर अपनी समस्याओं का संग्यान ले सकते हैं जिस पर त्वरित कारवाई भी की जाएगी इसके अलावा कोई भी व्यक्ति तसकरी संबंदी जानकारी देता अधर प्रक्वार शर्मा नामिजी देता शूवर्ट आयूग्त है यूगत उत्तर प्रदेश और उत्तरागंड दवर्ण राज का आयूगत हूँ और हम लोगों का जो मेन काम है वो यह है कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेतेड गति वी दिया तो यहाँ पर जो import export होता है तो लन्ड custom stations को ठूख होता है जैसे कि लन्ड custom station नहींद के बगल में सुनवली है उस्सरा land custom station नहींद के बगल में बढ़नी है तो मेरे जूगिशन में बहुंद बढ़ने के लन्ड custom stations है और इसके अलावे international airport है जैसे कि वाराणसी इंटरनेशनल एरपोर्ट और लखनव इंटरनेशनल एरपोर्ट वहाँ पर इंटरनेशनल फ्लाइट्स आती जाती है वहाँ पर हमारे इस्टाप तैनाथ है वहाँ दो एक लखनव और एक वाराणसी और एक आगरा भी है तो आगरा में basically chartered flights आते हैं जो main passenger flights आते हैं वो number one लखनव है number two warranty है इसके अलावे 15 जनवरी से जो है हमारे पास आप लोग in-land container depot का नाम सुने होंगे ICD जैसे कानपूर में ICD है तो ICD को dry port कहते हैं ICD के थूँ जो export import होता है तो कानपूर में हैं आगरा में ICD हैं बदोही में मादोसीन में ICD है इसके अलावे हवाई जहाज के थूँ जो export import होता है दो air cargo है एक लखनव एर cargo एक वाराणसी air cargo है तो इन समस्त जगहों से जो है export import का कार यह होता है तो हम लोगों का पहला काम है export import का प्रकून काम है तो यह है कि smuggling की रोक थाम में हम लोग कूर्तिया प्रतिबद है हम लोगों का mandate यह है कि smuggling की गतिविद्यों में कूर्तिया हरे ग्रूप से अंकुष लगाना तो पहला तो काम हुआ trade को facilitate करना export import के हिसाब से और उसी के साथ साथ जो है smuggling पर अंकुष लगाना तो smuggling पर अंकुष लगाने के लिए हम लोगों को ज़रूवत होती है कि हमारे पास informer proper तरीके से हमें information दे और सथीक information मिलने पर उसी पर हम लोग काम करते हैं और उस पर हम लोग case बनाते हैं past में भी मैंने पत्रगारों आप लोगों के साथ meeting किया था तो मैं आप लोगों का बहुत आभार बैक्त करता हूँ कि आप लोगों ने जो अपना paper में जो आप लोगों ने निकाला उसके कारण हमारा information का network बढ़ा है हमें बहतर information मिले हैं और उसके फल्सरोप हम लोग अच्छे-चे cases बनाए हैं और उस बात को मैं फिर से repeat ये करना चाहूँगा कि जो information देता है उसको जानकारी होनी चाहिए कि हम किसे information दें तो हम लोगों का विभाग का एक website है customs लखनवू लिपने से website खूल आता है तो उस website में सारे detail दिये गए हैं कि आपको किसको information देना है बट विभाग के किसी भी अधिकारी को आप information दे सकते हैं customs के चाहा गोरतपूर में दे सकते हैं सुनोली में दे सकते हैं जहां-जहां हमारे offices हैं और जो भी व्यक्ति information देता है उसके नाम को कोंते अगुत रखा जाता है उसकी नाम की जानकारी कभी किसी को होती नहीं है और उस व्यक्ति को जो है seizure value का 20% तक की रहसी reward के रूप में दे जाती है तो उसके लिए भी एक incentive होती है और reward के अलावा बहुत लोगों के अंदर ये pulling होती है तो मैं इस आपको smuggling से related activity में बताने चाहूँगा कि पिछले वित्तिय वर्स में हम लोगों का seizure 18 करोड का था पिछले वित्तिय वर्स में हम लोगों ने 18 करोड का seizure किया था और इस वित्तिय वर्स में हम लोगों ने 29 करोड का seizure किया मतलब बित्य बर्स का मतलब एक अफ्रिल से लेके 31 मार्च तक का हम लोगों का खत्म हुआ इसमें हमारा सीजर 29 करोड़का हुआ है अब पिछले 22 बर्स में हमारा सीजर 18 करोड़का था तो आप देखिएगा कि पिछले बित्य बर्स के तूलना में हम लोगों ने इस बार 100% ज होती है कि मतलब यह इस टाइब का कोई information reward की policy है सरकार का और क्या कियते हैं और एक बार मैं अगर किसी को information दे दे रहा हूँ तो हमारे जान का खतरा हो सकता है बड़ आप लोगों के माध्यम से information फिर से जाना चाहिए जो मतलब सरकार की जो policy है उसके तब जो भी ब्यक्ति information देता है उसके नाम को 100% ने 500% गुट रखा जाता है उसकी नाम के जानकारी किसी को भी नहीं होती है 45 kg पे गोल्ड का seizure हम लोगों ने किया है और 45 kg के गोल्ड के seizure में 18 लोगों को हम लोगों जानकारी होगी 1.5 kg के करीब का उसके लावे रेलवे स्टेशन मतलब मुगल सरा रेलवे स्टेशन पे भी हम लोगों ने करीब करीब साड़े जारे किलो का गोल्ड का seizure किया पैसिंजर जो है मियामार से स्मगलीन करके गोल्ड लाय था और कलगटा से लेकर ट्रेन में राजदानी में चड़के जा रहा था तो शठीक इंपोसिशन पे रात को उसी के बर्थ पे जाकर उसको उतारा गया और उसके पास से 11 किलों की गोल्ड की रिपगरी हुई है इसके लाबे एयरपोर्ट पे हम लोगों ने इंटरनेशनल फ्लाइट में वी गोल्ड पखड़ा है और डॉमेस्टी स्लाइट में दिल्दी से अगिलड प लगनव आ रहा रही थी उसम्हे लोगों ने गोल्ड पखड़ा है सुचनातन्त मजबूत होने के लिए ज़रूरी सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज यह है कि जो इंफॉर्मर है उसको यह विश्वास होना चाहिए कि जो भी इंफॉर्मेशन में दे रहा हूँ हैं जो हमलोगों की जो पॉलीसी है उसके तहत काफी आइटमस ऐसे हैं जो कि फ्री शिपिंग बील के दहद मूब करते हैं, फ्री शिपिंग बील का मतलब से चितना एक्सपोर्ट यो होता है, परतिय दिन आप समझ लीजे से 500 ट्रक गोजपास होते हैं, तो उसमें जो फ्री शिपिंग बील वाले आइटेम है, मतलब जिस पे कोई ड्यूटी नहीं को बताई कि 14 लैंड कस्टम इस्टेशन है हमारे, उसी टाइप से अलग अलग जगों पर जैसे यहां पर आप देखिएगा, कुशी नगर में हमारी मुबाइल प्रिमेंटीव इनिट है, नोगर में हमारी मुबाइल प्रिमेंटीव इनिट है, इन लोगों का काम है, जनपद अस्तरी विकास कारियों की मासिक समीक्षा बैठक जिलादिकारी के विजयन पांडियन की अध्यक्षता में विकास भावन के सभागार में संपन हुई बैठक में PWD के द्वारा कराय जा रहे सडकों के निर्मार गन्ना संस्थान के सिफ्टिंग जल निगम सिक्षा विभाग सहित अनि विभागों के कारियों की प्रगती की जिलादिकारी ने क्रमवार समीक्षा की और अधिकारियों को कारियों में तेजी लाने के निर्देश भ जीओ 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 इस ने नौल रूऊमार एंग। और सो फिच्छे नमब्स जब इश्टे वहीन क्याता जागा एए पने कुछी हो देंगे शचार पयसंद चार पिया नहीं इश्टे जिए आगका क्याता है जाओ लुए प्रिशिए धने सुछी से जरेडने सीने रॉष्डर्शार प्रहिए ब्रोस इजो के टेव हूँ शे सबका पुणा घणा जाए जिए जिए टिए टीओ कफ़ना वाई दिए और गवाई शेव है हमाई तो यह तो आपके अपके इसकी अपर हो जो यह तो जिए इसकी अगाप आप पहर हो इसे पिटा प्रुदी का बवन पोट्चा को नहीं है, नहीं सर्थ .. पीट पूढ़ी का है? निसकावा बंद्धू सिशारिपगात पोगिया? जी सर्थ गुथए नलकुप का होगी है, तरददददो साहिए नियोन सर्थ पिस्रेज़ार पावरण दिय्क्राइब। मेरे साथ या, साथ की डागरों, गुर। मोटीव को राला टारंग! बिल्टार माव भीज़ा है!! तो भीजि केवस्ट बीज़ेर गया? ओगो ये पाम वाख उनकार भीज़ा है? पूर्ण काम चामती, लागित करका कशे है,रे चार करें इसको बीजी काम बुलाज जी और अपके आगे के जोपरक चभदी में मत्ति जीएउड़ीट हूए काम बॉस्ति है को पीजिए पूर शंसे यहां चैनल कर दो यह सिर्फ हम साफ वह रामुद्र शिर्री ऐनार कि मद्रणा अगा बॉसा का हुआ प्रैन आरागो जोस्टिकी प्रैणन ञेशाओ अगुड़ी तो गट नियुक्तिक निए तो जो जाए कि समयिंगे बुक्तिक नेजे जो सब्सक दलितों के उपर हुए अत्यचार के विरोध में कॉंग्रेस के द्वारा देश भर में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी क्रम में गोरकपूर के कॉंग्रेस सिकाई के द्वारा भी विरोध प्रदर्शन किया गया। ये विरोध प्रदर्शन नगर निगम के रानी लक्ष्मी भाई पार्क में मौन के रूप में किया गया जिसका नेतितु कॉंग्रेस के नगर अध्यक्ष अरुन कुमार अग्रहली ने किया कॉंग्रेसियों को कहना है कि सरकार दलितों के साथ पक्षपात और रवया इक्तियार कर रही है जो कि कॉंग्रेस कभी बरदास नहीं करेगी गुरपुनियू से बात करते हुए कॉंग्रेस के महानगर अध्यक्ष अरुन कुमार अग्रहली ने बताया आज हम लोग का जिला और महानगर कांगरेस कमेटी गुरपुनियू के संजुक कत्राथान में हम समक्ष कांग्रेस जन अपने अखिल भारती कांगरेस कमेटी के राष्टी अजजच माननी राहुल गाधी जी के आवान पे देश के सभी जिला मिख्यालों पे हम लोग आज उत्वास की रूप में देश के अंदर जल्टों के उपर जो आए दिन अस्टरचार की घटनाएं बढ़ गई उनको जो एक समिधानिक अधिकार जो समिधान में परदत है उसको खत्व करने का कें सरकार दोराएकुशित को पर्यास किया जा रहा है और पिछे दो तारीक को भारत बंद के दावरान जो भी तमाम ऐसे निर्दोस जल्टों के उपर फड़ी मुगदमे लगाये गये उनके उपर बरबरता प्रवगलाटी चार्ज दिया गया इसमें कई आनुरुनकारी सहीग भी हुए उन समों सभी की जोका आप जोज करने के लिए अंग्नमत कांग्रेशन गाउनहालिसित महारानी लेशनी वाई पार्फ में तत्र हुए है और उस्वाज के माध्यम से केंद उन परदेश सरकार्त के आवाज पहुचाना चाहते हैं इसको समयदानिक रूप से नेतिक रूप से जो एक गलिद भाई हैं तमाज के अंतिल डेक्ट हैं तोसित वर्ग है उनको जो एक पूटनीत के तहत उनको जो अत्कारों से बल्शित करने का प्याम की अज़ा रहा है या उनको पर जो आत्याचार की घटना है दिन पर से जिन बढ़ती जा रही है उसके बिरोद में हम समध कांगरेजन यहां पर उकवास के माना से बिरोद पर कट कर रहा है और के अंदरन पर जो इन घटनाओं में लिप्त हैं जो दल्टों के उपर अत्याचार करने उनके बिरोद कड़ी से कड़ी करवाई की जाए और जो फर्जी म पर में को तदकाल वापस लिया जाए नहीं तो हम कांगरेजन यह जो संघर्ष की आज प्रात्विक चरण के रूप में हम लोगों पौास पर बढ़ते हैं उसके बाद करमसा है हम लोगं धरने के रूप में परदर्शन के रूप में गिरपतारी के रूप में यहां भी जि जिला अधिवक्ता एंशोसियेशन के बैनर तले सोमवार को अधिवक्ताओं ने अपनी मागों को लेकर जिला अधिकारी कारियाले के समच्च प्रदर्शन किया और अपनी मागों से संबंधित ग्यापन डीम को सौप दिया अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं अधिवक्ताओं ने आज भी न्याई कारिये से विर्थ रहे अपनी मांगों को पूरा होने तक आंदोलन करने की उन्होंने चेताउनी भी दी है जिन्दाओ, जिन्दाओ पर सो जता है बहुत्परorta को रहा को टाचा है वादा हुट्से और हुट्थे है अगी स्गय कोष्पर अरे कुपतान जा होंगा कि 40 और 45 पर्जों से इस जिल्ह में जिल्ह मुख्यारा पर तसीम से आए वे लोगों को बैठ करने की द्रमपरा का आप द्वारा जो है उसको पिस्टाब करने का प्रास कह जा रहा है अब आध है कि जिल्ह पर तमाम अर्वसी लाकील परकाम उत्रबते हैं बाथ काई तमाम साव रहते हैं जो यहां पर मुकदमे काitchens है और यह हमे कही मुकदमे देखे जाते हैं और सीम्न मुकदमे को जिल्ह मुक्यारा को बमकोरा फिल्ह ही नहीं होती है 101 009zos कमीरे के मुकदमे में सर्कारी वकील जिल्हा मटकाली पर अउब्लबत होते हैं रिवर्ट में आरेडी इनके सर्दारियों के जिनाम क्याले बहुत लगते होते हैं इस अभी मादों कुछ जिनादिकारी है और कमिशनर महुदेग को लगत कराए गया लेकिन अभी तक आप में जूने रही लगता है कि आप इस संधर्श को होरा के बहाँ जाकरें ब्रेक में जाने से पहले चलिए जल्दी जल्दी दोबारा नजर डाल लेते हैं आज के प्रमुक हैड्लाइन्स पर प्रापर्टी डीलर हत्या के मामले में निशाद पार्टी के संजय निसाद पहुचिए मृतक के घर कहा प्रसासनिक अधिकारियों से हुई है बात जल्दी होगी अपरादियों की गिरफतारी जलादिकारी के विजियन पांडियन ने स्टीपी वाटर स्पोर्ट कॉंप्लेक्स और नौकायन केंद्र का किया निरिक्षण कार्यों में तेजी लाने के लिए दिया निर्देश गुरपुर विश्विद्याले के MBA और BBA के छात्रों ने लगाया प्रोफेसर गोपीनात्पर भस्ताचार का आरोप कहा लगातार डीन कर रहे हैं अपनी मनमानी यूपी और उत्राखन के सीमा सुल्क के आयोक्त शिव कुमार सर्मा ने बताया कि विप्ती वर्स 2017-18 में विभाग ने 290 केस में 29 करोड चार लाग का किया है सीजर जिलादिकारी की अध्यक्षता में संपन हुई विकास कारियों की मासिक समीक्षा बैठक विकास कारियों में तेजी लाने के लिए दिये निर्देश पूरे देश सहित महानगर में भी हुआ दलितों पर अक्तियाचार के विरोध में कॉंग्रेसियों का प्रदर्शन रखा मौन वरत अपनी मांगों को लेकर अधिवक्ताओं ने डियम कार्याले पर किया प्रदर्शन मांग पूरी नहीं होने तक दी आंदोलन की चेताओनी श्कॉलर्शिप और सुल्क प्रतिपूर्थी की मांग को लेकर आल बीटीसी वेलफेर एसोशियेशन के सदक्सियों ने जिलादिकारी को दिया ग्यापन दो दियुसी राष्टी संगोस्ठी का हुआ समापन वर्तमान वैश्विक परिपेच में बौध सिख्षा की प्रासंगिक का विशय पर वक्ताओं ने रखे अपने विचार गोरःपूर में फिर मौसम ने ली करवट बढ़ी शहरवासियों की सांसर मध्यप्रदेश के दूर्ग में सिंधी यूअप को हतकड़ी लगा कर शहर भर घुमाने का सिंधी समाज ने किया विरोध सिंधी काउंसिल आफ इंडिया के अध्यक्ष गौरःफ खटर ने की प्लेश्वारता और जगदंबा प्रसाद पांडेश मारक फिप्थ एससाइड अंडर सिक्स्टीन जीला स्तरी हौकी क्रिकेट का हुआ उद्खाटन उद्खाटन मैच लक्ष स्पोर्ट्स अकैडमी ने साथ के मुकाबले चार से जीता हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं कुछ तौफे हम कभी नहीं भूलते जैसे घर आई नन ही खुशी के लिए दादा दादी का दुलार दिवाली पर मिठाई के डब्बे में चुपा मम्मी के लिए पापा का प्यार वो दिल से पूछा गया एक सवाल और उसके जवाब की तयारी में शुब आरंब का आशिर्वाद एश्प्रा चियत्तर सालों से परंपरा विश्वास की गोरकपूर न्यूज के तरफ से एक विशेश ओफर एश्प्रा के शोरूम जाईए और जितने भार का शोना आप खरी देंगे उतना ही चांदी मुफ्त पाईए अपने आपको गोरकपूर न्यूज का दर्सक बताईए और इस विशेश ओफर का लाब उठाईए ब्रिक के बाद आपका फिर से इस बुलिटन में स्वागत है चले बढ़ते हैं अगली ख़बर की तरफ स्कॉलर्शिप और शोल्क प्रतिपूर्ती के मांग को लेकर सोमवार को All BTC Welfare Association के सदस्यों ने जिलाध्यक्ष अनील प्रताप के निर्तित में जिलाधिकारी को ग्यापन दिया है ग्यापन देने वाले चात्रों का कहना है कि BTC 2015 बैच के तरिती वर्थ की चात्रविर्ती स्टेटस पेंडिंग और सस्पेक्टेट दिखा रही है जिसके कारण अभी तक छात्रविर्ती नहीं मिल सकी है जिससे उन्हें कई दिकोतों का सामना भी करना पड़ रहा है ग्यापनियू से बात करते हुए एसोसियेशन के अध्यक्ष अनील प्रताप ने बताया जाट बिलती यंशुल्क प्रत्पुल्ती कुमान को लेकर हम लोग है है बीटी सी के हम लोग छात्र है दुरदपुल्जिले से हैं नीजी बीटी सी कालेज और डाइट से भी इसमें है अभी सभी बच्चों का इसका अशित नहीं है अमारे पर सिच्चु साह जाए क्या मांग है आपके जिला दिकारी से जिला दिकारी महुदे सही मांग है कि सस्पेक्ट दूर करवा के और समस्या का निराकरम करें और साथ बिर्ति को धनवास को हमारे आपस अंख्याम के परिशद नई दिल्ली और दिगविजनाथ पीजी कॉलेज के संयुक्त तत्वा धान में दो दिवसी राष्टी संगोस्ठी का समापन सोमवार को हो गया इस समिनार का मुख्य विशय वर्तमान वैश्विक परिपेख्च में बौध सिक्षा की प्रासंगिक्ता के बारे में अलग-अलग वक्ताओं ने अपने-अपने विचार दिये कारिक्रम की शुरुवात स्वरस्वती वंदना के द्वारा की गई उसके पशात सम्मन्धित विशय पर कारिक्रम की अधिक्षता कर रहे गुरकपूर विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर विजय क्रिश्म सिंग और विशिस्ट अतिति के रूप में डॉक्टर शेर वहादूर सिंग ने अपने अपने विचार रखे विश्विद्याले की अधिक्तावार का वहादा है वहाद विश्विद्याद कर रहे गई है एपिए पर उन्हीं वादुक्ति जालागें, इसके बनुट को हम पिए प्रिशापुर में पर्विए पर्वार्श की भी गास्प्राइब गुगा और इसी शेज करते हैं गूराओ यह तके पारे में बच्चा-बच्चा और जालगारी सबी नेता है कि अधियास कारों ने वह संगुष्टी में आगुष्टार्थ उसके बारे में जर्चा किया होगा उनोंने और जो दग्रास हर दियुक्ति विजार खराद वह हर काल में हर जुन में सही माने देए और जो दिन्मान के अधियुक्ति परक्रफणा है तो मौस की परक्रफणा बहुत अधिया तो मौस के जर्म से देखे मुष्टी दग्राद के बीता जो सफ़ा है मानों जीमिन का वह प्यान प्रादी उसका मुष्टे के समसारता है सब्सक्राइब की बीदिन्सर Hiçअब कर देखे मान वह परक्राद के समारा बुलिए कशिनी संफ़ोर के बीस ḥ आमान परता में परहल नौ मान जा मुष्टे के मिभीत परक्रफणा अगरो फुर्ण का पतार होए रिकान सुने कि यह थे खराव और कई कंद्री तो आज उचप आपकर पान करते हैं बहुत निण उचाठ हरा कोपना देंगे और उन्यूंट कि रहनों करते हैं बहुत निगे भाले में परशे के लुद्शनी क्या हुआ ख़ती है युँ नन्यों कर दिते रसके स preach ije मिल के ढईना है युँ रसके सबीब ज chilli ुद जुँ जगे े सबस्सके ऑनिया उनका थ्याद सबस्सके जे उते लिध evac ऊिते उता है उासे फट्हें लोडcul आप एक जिर्वार्त कर दिया कि आपके वहार में निद्धाने के बाद क्या होता है, इसके बाद किया होता है, इसके बाद किया है। पर यह होता है उस्तीर होने लगार के अंदर आपके सरीर के अंदर जो चेहर का मेंदारी से करेंगे जो जोड़े के अंदर पर यह है तो आपको अजिस्तीर होती है के अंदर जीवनकार में वानम परकांग के लिए काम किया लोगों के लिए गाम की काम लिए मैं तुटकर शाथिन दिवाद से हूँ और ये बिटे दो गिन से जो शांती का संदेश खलाए जा रहा है मात्मापुत्य के बादियम से निश्यतूद से प्रसंद सभी है अंकरडी है और मैं तो जब डिफेंस स्टेडीस के प्रोटेसंस को सुनता था पौटा था दोगाता लेखता था इफ्यू और पीस नो वाट इफ्यू और पीस अंडर्स्टेंड वाट लेडिगार कहते थे कि अगर आप शांती चाहते हो तो यूद्ध आवस संभाली लेकिन यहां पर हम यूद्ध और सांती की बात नहीं करेंगे निश्यतूद से आज का जो विसाय है वह ब बताना चाहते हैं जहां तक मैंने महसूस किया महत्मा पुद्ध की परिकल्पना थी कि सब को साथ लेकर पिछलोंगी आओ मेरे साथ जुणो मेरे साथ सीखो मेरे साथ कहो मेरे साथ ज्यान करो मेरे साथ और इस परिकल्पना में वह भाव था जो प्रेकलाप्ट के साथ गुरुसी से एक प्लेटफॉर्म पर बैट करके सिंगते थे, समझते थे, ज्यान क्राफ्ट करते थे और एक दूसरे से जो सस्त्राश्ट करते थे, अगर हम प्रजेंग एजूकेशन की बात करें तो उसमें और बुद्र के काल में बहुत परकम बाते हैं, वहाँ क्या था? कोश्यम एंसर के माध्यम से, चाहे महात्मा बुद्र हों, चाहे हमके सिस्से हों, यह जो लैच्टे होती थी, यह जो चर्टार सासरास भोता था, वहने शिक्रूप से अंगर रही है, प्रस्म उत्तर के माध्यम से, इसका आज हमको इस सिक्षा में गेतान अग्वान दिलता है, इसके अलाव हों, मैं आपको एक आप बहुत बताओ, कपल बस्तु में एक नाम आता है हुपाली नाई का, महात्मा बुद्र ने भरगवान बुद्र ने उसको अपनी दिक्षा दी, और वहां के राजकुमार आए उनको बाद में दिक्षा दी, वहां किसी के साथ कोई कोई भेड, कोई भी भेड नहीं करते थे, तो इस तरह की भावना महात्मा बुद्र में थी, और हम आज दुनिया के तमाम चाहे चीन हो, चाहे जापान हो, चाहे मलेसिया हो, सिंगापूर हो, या आपका चाइना हो, या आपका स्रिलंका हो, इवन मायन मार हो, इन तमाम बे मौसम में आये इस अचानक बदलाव से महानगर वासियों को थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा वहीं इस समय ग्रामीर छेत्रों में गेहूं की कटाई हो जाने के बाद उनके भूसों का क्या होगा ये आप खुद ही समझ सकते हैं शाम के समय गाड़ियों की हेडलाइट जलाकर लोग सडकों से गुजरते नजर आये और कुछ ने अपना मूँ बाध कर चलना ही ठीक समझा महानगर के कई बैनर और पोस्टर उखड़ गए और विद्दुत की विवस्था कुछ समय के लिए धुस्थ हो गई बाब गऑमप से लिवस्था कोचे अने सटीक में प्लाइज हो भी सिवस्था आपि प्रूपiezा को प्रूब जलाइज हो मैं रール 2 स만 यार नह भी से भी सिवसında मैं प्रूब ओ बाये पमे ऐंज सलेकिवग कर दिनो मध्यप्रदेश के दुर्ख जिले में दो सिंधी यूकों को पुलिस के द्वारा हथकड़ी बाद कर शेहर भर में घुमाये जाने के विरोध में सिंधी काउंसिल आफ इंडिया के अध्यक्ष गौर खटर ने पत्रकार वारता के माध्यम से इसकी निंदा की है उन्होंने पत्रकारों से बाद करते हुए कहा कि दोनों लोगों को हथकड़ी पहना कर रसी बाद कर सड़कों पर घुमाये गया ये सिंधी समाज कभी बरदास नहीं करेगा इस संदर में आगे उन्होंने कहा पीन दन पूर्वत, शत्तिस गण राज्य में, जिला दुर्ग, हमारे दो संदी बच्चों के साथ एक छोटे से विबाद को ऐसा तूल दिया और हमारे संदी समाज के बच्चों को जिरफतार कर रोड पे हथकाड़ी पहनवा, प्रशाशन के माध्यम से द्रसी बंधवा कर ऐसे घुमुआया, लगा ऐसा कि वहा आतंगवादी आप राधी है और पत्रकार बंधू ने यहां तक कह दिया हम लोग के संदी समाज को बकाइद अख़बार में चाप दिया कि हम संदी समाज आतंगवादी आपके पकिस्तानी तालीबानी हैं और अभैद रूप से यहां भारत में रह रहे हैं इसकी इस शब्द वाली का हम सब संदी समाज पूरे भारत देश के खोर निंदा करते हैं उनके शब्दा वली की और उन्हें कहते हैं कि यह कहने से पहले उन्हें जान लेना चाहिए वहां किसके बारे में बात कर रहे हैं एक संदी एक मातर ऐसी कौम है कि बिना रक्षण के आज भी वहां अपने महनत के दम पे जी रही है और हम सब को इस बात का गर्व है बहुत अफसोस की बात है कि लोग ये जब कहते हैं कि हम सब पाकिस्तानी हैं अरे भाई मैं उन सब से आपके माध्यम से प्रश्न पूशा चाहता हूं हम पाकिस्तानी हुए कैसे जब ये 47 में हिंदूस्तान का विभाजन हुआ तब सिंद वहां गया सिंद तो पहले हिंदूस्तान में ही था तब तो पाकिस्तान का नामों निशान नहीं था और आज आप कहते हो कि पाकिस्तानी हैं हम ऐसा कहके वह सिंदी समाज के एक एक प्राणी का उन्होंने उसकी भावनाओं को खेस पहुचाने का काम किया है मैं पूरा संधी समाज उस चीज की घोर नंदा करते हैं और उन्हें एक बार पूर्ण मैं निवेदन करता हूँ वहाद किसी के बारे मैं कहने से पहले एक बार उनके समाज और उनका इतिहाद जान ले सुमवार को रीजिनल स्पोर्ट स्टेडियम में जगदंबा प्रशाद पांडे समारक फिप्त एसाइड अंडर सिक्स्टीन जनपद अस्तरी प्रतियोगिता का आगाज हुआ प्रतियोगिता का उधगाटन मैच लक्ष स्पोर्ट स्कैडमी और छेतरी किडांगन गुरकपुर के बीच खेला गया उधगाटन मैच को लक्ष स्पोर्ट स्कैडमी ने छेतरी किडांगन की टीम को साथ के मुकाबले चार के अंतर से हरा कर जीत लिया प्रतियोगिता के उद्गाटन मैच में मुख्य अतिथी मुख्य सतरकता अधिकारी पुर्वतर रेलवे पियन राय ने दीप प्रजलित करके किया मुख्य अतिथी का स्वागत आयोजन समिती के सदस्यों ने बैश लगा कर किया अन्य अतितियों में पारशद गिर्जेस पाल और राजेस तिवारी मौजूद रहे इस मौके पर अंतरास्टी खिलाडी माइकल एलेक्जेंडर हौकी गुरू इमरान खान महिला हौकी प्रसिक्षक एनपी गौड सहित पूर्व खिलाडी और प्रतिभागी खिलाडी मौजूद रहे बताते चले कि अंतरास्टी हौकी खिलाडी और बोल्ड आफ मेंबर पूर्वत्तर रेलवे स्रमिक संग गौरकपूर रीता मिश्रा द्वारा जनपद में पहली बार आयोजित फिफ्ट एसाइड अंडर 16 जनपद अस्तरी नौक आउट हौकी प्रतियोगता में बालक जनपद की कुल चार टी में हिस्सा लेंगी गुरकपूर न्यूस से बात करते हुए मुख्य अतिथी के रूप में मुख्य सतरकता अधिकारी पुर्वत्तर रेलवे के पियन राय और प्रतियोगता का आयोजन करने वाली अंतरास्टी खिलाडी रीता मिश्रा ने कहा प्रतियों के साथ गुलाब का फूल लच्छी स्पोर्स अकेडमिक की फिलाडीयों की अच्छा गोल कीपर का बचाव फुल आठ फिलाडी है पाच मेदा अच्छा गोल किया जैसिन अच्छा गोल आठ पर्देश में पहली बार फाइफेसाइड मेरे द्वारा एगनाइस किया गया है जो कि अपने फ्रेडरेशन के द्वारा प्राप्त हो गया है आज मेरे बच्चे फाइफेसाइड को देखे और सुने तो बहुत खुश मुए हूँ कि नया एक गेम होकी म पहली बार उत्तर पर्देश में गोरभपूर में मेरे द्वारा स्वयम प्रयास से और मेरे सीनियर जो होकी भहिया लोग है उनके प्रयास से आज मैं उत्तर पर्देश में एक इतिहास रचा है कि उत्तर पर्देश से पहली बार होकी फाइफेसाइड किया जा रहा है और न 42 नंबर वार्ड पार्षद और स्री राजेश तीवारी जी जो की पार्षद नौ के उनके दुआरा बच्चों को और पोसाइद करने के लिए नाम गिफ्ट की घोशना की गई जो के और भी भव्वे हो गया मेरे दुआरा साथ में सबसे बड़ी बात है कि अपने उत्तर परदेश के SP सहाब ने भी फाइनल समापन ग्यारा चार तीन बजे समापन होना है उसके लिए SP सहाब ने भी हमको अपना समय दिया है और सबसे बड़ी खुसी की बात है बहुत इतने वीजी सुडूल में मेरा पूछे कि आप क सबसे बड़ी बात है कि अगर कोई चीज अच्छा कारिया करता है सबसे अच्छा और सबसे पहला काम मैं धन्यवाद देना चाहते हूँ प्रेस मीडिया को आप जैसे भाई को जो अच्छा कोई कार होता आप आपको भी मैं बहुत बहुत धन्वाद करती हूँ और मतलब कि मैं जितना तारीफ कर आज कोई भी कार अच्छे हो रहे हैं लेकिन आपके सहीयों से आपके चैनल के द्वारा अगर नहों तो कैसे प्रस प्रसाहिद कर रही है जिसे कि खेल सके और इस चीज को मैं मानता हूं कि धेर सारे इसे लोगों की देश को जुगत है तो लोगों को फ्रसाहिद करें ताकि देश के अंदर खेल का एक बहुत अच्छा बाता रहा है जब तक छोटे से ही तो खिलाडी निकलते हैं बहुत जल्दी जल्दी फिर से नज़र डालेते हैं आज की प्रमुख हैडलाइन्स पर प्रॉपर्टी डीलर हत्या के मामले में निशाद पार्टी के संजय निसाद पहुंचे मृतक के घर कहा प्रसासनिक अधिकारियों से हुई है बात जल्दी होगी अपरादियों की गिरफतार जलादिकारी के विजियन पांडियन ने स्टीपी वाटर स्पोर्ट कॉम्पलेक्स और लौकायन केंद्र का किया निरिक्षण कारियों में तेजी लाने के लिए दिया निर्देश गुरपुर विश्विद्याले के MBA और BBA के छात्रों ने लगाया प्रोफेसर गोपीनात्पर भस्ताचार का आरोप कहा लगातार डीन कर रहे हैं अपनी मनमानी यूपी और उत्राखन के सीमा सुल्क के आयोक्त शिव कुमार सर्मा ने बताया कि विप्ती वर्स 2017-18 में विभाग ने 290 केस में 29 करोड चार लाग का किया है सीजर जिलादिकारी की अध्यक्षता में संपन हुई विकास कारियों की मासिक समीक्षा बैठक विकास कारियों में तेजी लाने के लिए दिये निर्देश पूरे देश सहित महानगर में भी हुआ दलितों पर अक्तियाचार के विरोध में कॉंग्रेसियों का प्रदर्शन रखा मौन वरत अपनी मांगों को लेकर अधिवक्ताओं ने डियम कारियाले पर किया प्रदर्शन मांग पूरी नहीं होने तक भी आंदोलन की चेताओनी श्कॉलर्शिप और सुल्क प्रतिपूर्थी की मांग को लेकर आल बीटीसी वेलफेयर एसोशियेशन के सदक्सियों ने जिलादिकारी को दिया ग्यापन दो दियुसी राष्टी संगोस्ठी का हुआ समापन वर्तमान वैश्विक परिपेश में बौर्ध सिक्षा की प्रासंगिक का विशय पर वक्ताओं ने रखे अपने विचार गोरःपूर में फिर मौसम ने ली करवट बढ़ी शहरवासियों की सांसर मध्यप्रदेश के दूर्ग में सिंधी युवक को हतकड़ी लगाकर शहर भर घुमाने का सिंधी समाज ने किया विरोध सिंधी कांसिल आफ इंडिया के अध्यक्ष गौरःफ खटर ने की प्रेश्वारता और जगदंबा प्रसाद पांडेश मारक फिप्त एससाइड अंडर सिक्स्टीन जीला स्तरी हौकी क्रिकेट का हुआ उद्खाटन उद्खाटन मैच लक्ष स्पोर्ट्स अकैडमी ने साथ के मुकाबले चार से जीता अब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत और देखते रहे गौरःफ पूर न्यूज न्यूज बीफोर हेडलाइन नमस्कार